ताजा तर्टन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना न भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं है स्लामुद्दिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा में खुले गटर नालो को लगातार आपको दिखा रहा है किस तरह से ये गटर नाले खुले हैं कभी भी बड़ा हाथता हो सकता है गोरे गटर में खुले गटर में एक डिव्यांसू नाम का बच्चा गिर गया था मगर आज तक उस मासूम बच्चे का पता नहीं चल सका इस हाथसे में BMC की लापरवाही माने गए थी मगर ठाने महानगर पालिका गोरे गाव हाथसे के बाद भी आख नहीं खुली है और मुंबरा शहर में खुले गटर नालो को बंद नहीं किया गया है आपको बता दे कि मनपा की लापरवाही से दारूल फला मस्जित के पास एक्सिलेंस क्लासेस का एक बच्चा खुले नाले में गिर गया आपको तस्वीरे दिखाते हैं देखिए ये वही नाला है जिसमें कल एक बच्चा इस नाले में गिर गया था तेज वारिश की वजह से नाले में पानी का तेज बहाव था ये घटना कल की बताई जा रही है कल शाम के वक्त क्लासेस से छुटी हुई उसी वक्त ये बच्च बाहर आया वीडियो देखें किस तरह से ये बच्चा आगे बढ़ता है इस बात से बिलकुल अंजान है कि आगे नाला है और उसमें गिर जाता है नाले में तेज बहाव था मगर कुछ लोगों ने इस बच्चे को बचा लिया यानि एक अन्होनी होने से टल गया बच्चे क चोट जरूर लगी है गनिमत ये रही कि अस्थानिय लोगों ने इस बच्चे को इस नाले से बाहर निकाला इस तरह के नाले मुम्रा में जानलेवा साबित हो सकते हैं नहीं मनपा इन नालों की दुरूस्ती करती है और नहीं अस्थानिय नगर सिवकों को किसी की जान की आते हैं कि किस तरह से ये बच्चा नाले में गिरा है और चसंदीदों ने इस घटना के बारे में क्या कुछ बताया है क्या है झाले अधे बताया है जुछ झाले में कि अधित नहीं से छ Ε्बकर्णी। पानी पूल बढ़ा हुआ था वो बच्चा आया स्कुल से क्लासे से भागते भागते और उदर पार करने गया तो समझा लादी है उदर तो गिर गया जब क्लासे छुटती है तभी की घटना है लोगों जो लोग आये बीचारे जवर के बारिस में और अंदर से अभी उनको ऐसे खुला रखने का खुला पढ़ा आज कितने दीन से पूरा और कोई बच्चे लोग दो चार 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 जोगे इसके पहले एक हुआ आज एक हुआ पर कल रात को एक हुआ दो घटना हुआ यहां मुझूद था यहीं से खड़े होके वहां देख रहा था बारिस भी खुब हो रही थी तो बारिस में भाग नहीं सका हो जा तक गुदर से दो आदमी लोग आ है वो निकाले उनको चाओ था कैसे घटना हुए थी जो से बारिस हो रहे थी ना तो एक लाशेस का बच्चा जा रहा था उससे लगा वहां रस्ता है वह विचारा नाले में गिर गया और पूरी तरह डूब गया दोशाल लोग उसको बचा यह तब जाके बच्चा ने तो भागया होता आद तीन साल से नाला खुला हुआ है परसासन यहां को द्हानन दे रहा है लोगई गिरती है पした बत वाल इसी घटना यहां पर हो चुक audit को बच्चह ने समय मिपाया और गिर गया नाले के अंदर दो चार लोगने मिल के उसको निकाला भाहर उसका भैक भी डूंग गिया था विशारा ने तो बयग या होता हो देखा आपने किस तरह से ये बच्चा नाले में गिरा कब खुलेगी मनपा की और नगर सेवकों की आख कब विकास का चस्मा उतरेगा नगर, सेवकों की आख से और सहर में खुले नाले गटर को देख सकेंगे, आकिर क्यों ऐसे नाले गटर बंद नहीं किया जा रहा है। करने की मांग की है क्योंकि बच्चों का आना जाना इसी रास्ते से होता है। करने की बारवाई प्रशासन की तरफ से या कॉर्फटे की तरफ से नहीं हो पाई है। तो आप लोग क्या इसके लिए टीमसी में नगर सेवकों से इसकी शिकायत की तभी भी ऐसी घठना सामनी हो सकती है। अब तक तो लिखत में से कोई शिकायत हमारे तरफ से मंदर के नहीं गई है। कि जहां पर हमने मंदर के ओफिसर्स को या फिर जो है के टीमसी या फिर नगर सेवकों हम इस बारें बता हैं कि आप जो है कि इस पर एक्शन मंदर के लिए। जो चीज सामने आई हैं इंशालाला हमारी कोशिश ही रहेगी कि देरेक जो प्रभाग समिती है। वहां पर एक ग्रिटन कंप्रें हमनों मंदर के दायर करे। और साधी साथ जो है के टीमसी का एक आप भी मंदर के लॉंच हो है रिसंटी। तो इंशाला दाला हमारी कोशिश ही रहे कि उस आप के जरीए भी हम लोग जो ही कि टीमसी को इस बार के इतिला करें कि जलसे अक्शन मंदर के लिए। तो लोगों ने इसे निकाल गया कि उसके बाद से फिर आप लोग एक्टी हो गया है बच्चों को बाधायदा हाथ पर अज़र पार करवाया जा रहा है आपके तरकती। जी इस बार पर हम लोगों और भी ज्यादा मंदर के चौकन ने हो जाते हैं वैसे तो हमारा मामूल ही होता है कि जब भी मदर के बच्चे छुटे हम लोगों वहां पर रहते हैं लेकिन कभी का बार ऐसा हो गया कि बच्चों को जल्दी छोड़ना पड़ा बारिश तेज होन हम लोगों को आसानी से मनाला पार करवा के लिए अब सवाल उड़ता है कि आखिर कब अस्थानिय जन प्रतिनी धी अपनी जिम्मेदारी समझेंगे कम मनपा द्वारा इन गटर नालों को ढखा जाएगा या फिर किसी हाथ से का इंतिजार किया जा रहा है उसके बाद ही सास प्रशासन हरकत में आएगी तो तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहे है प्रहाटेंग्स